सब्सक्राइब करें Shubham lecturer चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हम NCERT book physics class 12 का एक न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। स्टूडेंट, यह न्यूमेरिकल विद्युत धारा चैप्टर से है और आपके NCERT book में 127 पेज पर दिया हुआ है। तो बच्चों, ये विद्युत धारा चैप्टर का सेकंड न्यूमेरिकल है। फर्स्ट न्यूमेरिकल मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया है। तो चलिए बच्चों, हम लोग NCERT book के इस इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं। तो न्यूमेरिकल को सॉल्व करने से पहले सबसे पहले आप इसे क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, इसमें जो वैल्यूज दिए गए हैं उनको लिखिए, उसके बाद आप फार्मूला को अप्लाई करेंगे। इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है कि न्यूमेरिकल सॉल्व करने के कुछ टिप्स, उसे भी आप देख सकते हैं। चलिए स्टूडेंट शुरू करते हैं। तो देखिए ये न्यूमेरिकल क्या है, दस वोल्ट, दस वोल्ट विद्युत वाहक बल वाली बैटरी जिसका आंतरिक प्रतिरोध बच्चों 3 ओम है, किसी प्रतिरोधक से संयोजित है, प्रतिरोधक से जुड़ी हुई है। यदि परिपथ में धारा का मान, अगर कोई प-, उस परिपथ में धारा जो है बह रही है उसका मान 0.5 एम्पियर है, तो प्रतिरोध, प्रतिरोधक का नया प्रतिरोध क्या है, यानी कि प्रतिरोधक का प्रतिरोध क्या होगा। इसमें दो क्वेश्चन आपसे हैं। दूसरा है, जब परिपथ बंद है तो सेल की टर्मिनल वोल्टता क्या होगी, यानी कि विभवांतर क्या होगा। तो क्वेश्चन तो आप लोगों ने पढ़ा, तो अब हम इसमें जो वैल्यूज दिए गए हैं उनको लिखते हैं। तो बच्चों वैल्यूज को लिखें सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप। ये क्या है, 10 वोल्ट विद्युत वाहक बल, और विद्युत वाहक बल को हम लोग डिनोट करते हैं स्टूडेंट कैपिटल ई से। तो कैपिटल ई इक्वल टू आपका दिया हुआ है, देखिए 10 वोल्ट, 10 वोल्ट आपका विद्युत वाहक बल दिया हुआ है। आगे देखिए वाली बैटरी जिसका आंतरिक प्रतिरोध, प्रतिरोध को हम कैपिटल आर से डिनोट करते हैं, लेकिन जब आंतरिक प्रतिरोध की बात की जाए तो स्मॉल are से हम डिनोट करते हैं, और स्मॉल are दिया हुआ है बच्चों 3 ओम, यह आंतरिक प्रतिरोध है। अब देखिए किसी प्रतिरोधक से संयोजित है, यदि परिपथ में धारा का मान 0.5 एम्पियर है, अगर परिपथ में आपके धारा का मान जो है वो 0.5 एम्पियर है, 0.5 एम्पियर हो, तो आपको ज्ञात क्या करना है, प्रतिरोधक का प्रतिरोध क्या होगा, यानी कि आपको कैपिटल आर ज्ञात करना है, इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। कैसे निकालेंगे बच्चों, तो सबसे पहले हमने क्वेश्चन को पढ़ा, उसकी वैल्यूज को लिखी जो इस न्यूमेरिकल में दिया हुआ है। अब हम अप्लाई करेंगे फार्मूला। आप लोग सोचिए कि ये जो आपका दिया हुआ है वैल्यू, इससे रिलेटेड कौन सा फार्मूला इस चैप्टर में हो सकता है, तो हो सकता भी है और है भी बच्चों। तो वो फार्मूला क्या है, E, capital E equal to, हम लोग इसे बड़े अक्षरों में लिखते हैं ई इक्वल टू, ठीक है, वी plus I R. ये आपका एक फार्मूला होता है बच्चों, जिससे को यूज करके हम इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे। Capital E equal to V plus I R. अब शायद आप लोगों ने ओम का नियम पढ़ा हो, अगर आप लोग नहीं जानते हैं इसके बारे में तो आप लोग इसे भी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, या फिर मैं ऊपर आई बटन में इसका लिंक दे दूंगा। तो देखिए बच्चों, V, V equal to ओम के नियम के अनुसार होता है, चूंकि V equal to कितना होता है I R, ये आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है, V equal to I R. तो इस V के स्थान पे हम I R लिख सकते हैं ना, ऑफ कोर्स लिख सकते हैं। तो देखिए हम लोग इसके स्थान पर लिखते हैं, तो E equal to V के स्थान पर हम लोग I R लिख देते हैं। तो यहां पर जो बच्चों आपका फार्मूला है, ये जो मैंने लिखा है, यहां पर आप लोग इसको कैपिटल नहीं लिखेंगे, इसको स्मॉल are लिखेंगे, ठीक है। तो E equal to V plus I और स्मॉल are, ये आपका रहेगा, याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो यहां पर बच्चों आप लोग स्मॉल are कर दीजिएगा, ये आंतरिक प्रतिरोध है, ठीक है। Capital E equal to V plus I R, ये आंतरिक प्रतिरोध है आर, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर अब लिखते हैं वी के स्थान पर हम लोग I R लिखते हैं, इस वी के स्थान पर। तो यहाँ पर लिखिए बच्चों आई इंटू are और प्लस ये आपका स्मॉल I small are ऐसे ही रहेगा, ठीक है। अब देखिए इसको सॉल्व कीजिए, इसमें क्या कॉमन है, इसमें कॉमन है आपका बच्चों स्मॉल आई, तो स्मॉल I common लीजिए और यहाँ पर बच्चों आप लोग स्मॉल are देखिए, यहाँ पर हम कैपिटल आर लिख रहे हैं लेकिन यहाँ पर स्मॉल are रहेगा, ऊपर देखिए मैंने स्मॉल are किया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आई और आर प्लस, यहाँ पर भी आई कॉमन है दोनों में, तो यहाँ पर आर प्लस are हो जाएगा। समझ में आया इतना? हम यहाँ पर we plus आई और स्मॉल are लिखे हैं, नीचे भी वही रहेगा, केवल बी की वैल्यू हमें यहाँ पर रख देनी है। अब आपका इतना आ गया, ठीक है। अब इसी पर हम वैल्यूज रखते हैं, तो हमें निकालना क्या है बच्चों, अभी हम लोग यहाँ पर इस आई को इसके नीचे ला सकते हैं, इधर मल्टीप्लाई में इधर आएगा डिवाइड में हो जाएगा, तो चलिए हम लोग लाते हैं इसे नीचे, ठीक है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा E upon small I equal to R plus R, ठीक है। अब हमें निकालना क्या है बच्चों, कैपिटल आर की वैल्यू निकालनी है, तो कैपिटल आर इक्वल टू आपका आ जाएगा, ध्यान से समझिएगा यहाँ पर ई अपान आई और इधर ये आर ई अपान आई हम लोग लिखते हैं, हमने इधर ई आर कर दिया है, ठीक है, ई अपान आई, और ये इधर प्लस में आर है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा। इतना समझ में आया, मैंने आर को इधर रख दिया इस वैल्यू को, ठीक है। अब यहाँ पर आपका ये इतना आ चुका है। अब यहाँ पर हम वैल्यूज रखते हैं, तो आर इक्वल टू ई की वैल्यू कितनी थी ऊपर देखिए, ई की वैल्यू हमने ली थी टेन, और यहाँ पर हम लोग रख देते हैं बच्चों ई की वैल्यू टेन। अब देखिए बच्चों आई की वैल्यू कितनी थी ऊपर देखिए, तो आई की वैल्यू हमारी थी जीरो पॉइंट फाइव, तो यहाँ पर हम इसकी भी वैल्यू रख देते हैं जीरो पॉइंट फाइव, और माइनस आर आपका स्मॉल आर कितना है, ठीक है, तो स्मॉल आर आपका कितना दिया हुआ है ऊपर देखिए यहाँ पर थ्री ओम, तो आप लोग यहाँ पर सिंपली लिख दीजिए थ्री ओम थ्री, ठीक है। अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, कैसे सॉल्व करेंगे इसे। अब देखिए बच्चों आर हम लोग यहाँ पर ज्ञात करते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सा माइंड को फ्रेश कीजिए। हम यहाँ पर इस पॉइंट को काट कर यहाँ पर हंड्रेड लिख सकते हैं, तो चलिए हम इधर सॉल्व करते हैं थोड़ा सा, hundred upon five minus three, ठीक है। अब हंड्रेड जब फाइव से हम हंड्रेड को फाइव से कट करेंगे तो ट्वेंटी आ जाएगा, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं ट्वेंटी। यहाँ पर देखिए यहाँ पर टेन था, जब हमने ये पॉइंट काटा तो ऊपर एक जीरो बढ़ जाएगा, तो ये हंड्रेड बाई फाइव हो गया माइनस थ्री। अब हंड्रेड को जब फाइव से डिवाइड करेंगे तो आएगा बच्चों ट्वेंटी माइनस और थ्री, ऐसे लिख देंगे। अब आपका यहाँ पर जो प्रतिरोध है बच्चों वो आ चुका है, प्रतिरोध जो है आर वो आ चुका है सेवनटीन ओम, ठीक है। आपका प्रतिरोध जो है बच्चों वो आ चुका है सेवनटीन ओम। तो एक तो आपका आंसर ये हो गया सेवनटीन ओम, जैसे मैंने ऊपर आपको बताया। देखिए प्रतिरोध जो था यहाँ पर हमें ज्ञात करना था प्रतिरोध, ठीक है। देखो प्रतिरोधक का प्रतिरोध क्या है तो सेवनटीन ओम। अब हमें दूसरा क्या ज्ञात करना है बच्चों, यहाँ पर देखिए जब परिपथ बंद है तो सेल की टर्मिनल वोल्टता क्या होगी, जब परिपथ बंद हो तो सेल की टर्मिनल वोल्टता क्या होगी, तो हम लोग इसे भी ज्ञात कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसे भी। तो बच्चों अगर हमें वोल्टता ज्ञात करनी है तो फार्मूला तो हमारा वही लगेगा, ई इक्वल टू, ठीक है, V प्लस आई और आर, ठीक है, E equal to V plus I R. अब ई की वैल्यू हमें यहाँ पर क्या ज्ञात करना है बच्चों, वोल्टता ज्ञात करनी है। तो हम लोग पहले फार्मूला यहाँ पर बना लेते हैं, V equal to क्या हो जाएगा, ई माइनस आई आर, ठीक है, ई यहाँ पर रहेगा ही और माइनस आई आर क्योंकि इधर प्लस में आई आर है, तो ई माइनस आई आर. यहाँ पर बच्चों स्मॉल आर लिखिए, मैं कैपिटल लिख दे रहा हूँ तो स्मॉल आर लिखिए, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये स्मॉल आर रहेगा, ठीक। अब चलिए देखते हैं बच्चों आगे, V हमें ज्ञात करना है यहाँ पर, E की वैल्यू हमें कितनी दी हुई थी, तो E की वैल्यू हम लोग देखते हैं। तो बच्चों आपके बुक में जो है E की वैल्यू जो दी हुई है वो टेन दिया हुआ है, और आई की वैल्यू कितनी दी हुई है, 0.5 एम्पियर दिया हुआ है जैसा कि आप लोग जानते हैं, और इंटू स्मॉल आर की वैल्यू कितनी दी हुई है, थ्री, थ्री दिया हुआ है ना। तो देखिए बच्चों अब आपका वो वी कितना आ जाएगा, टेन माइनस टेन ऐसे ही रहने दीजिए, माइनस जीरो पॉइंट फाइव को जब थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, ठीक है। अब आपका लास्ट में बच्चों आपका जो आंसर आएगा वी वोल्टता जो आएगी बच्चों, टेन में से जब वन पॉइंट फाइव जाएगा तो आपका आ जाएगा बच्चों एट पॉइंट फाइव वोल्ट, ठीक है। तो ये आ गया बच्चों आपकी टर्मिनल वोल्टता। दोनों क्वेश्चन आपके जो इसमें दो स्टेप दिए हुए थे सॉल्व हो चुके हैं। तो आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ये न्यूमेरिकल भी समझ में आ गया होगा। इसी एक न्यूमेरिकल से आप लोग कई न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं अगर आप लोग इस फार्मूले को याद रखें। और बच्चों ये था मेरा फर्स्ट सेकेंड पार्ट। अगर आप लोगों का रिस्पांस अच्छा रहा, लाइक्स अच्छे मिले, तो मैं इसका अगला पार्ट भी जल्द ही अपलोड करूंगा। तो स्टूडेंट इस वीडियो में बस इतना ही, हम मिलेंगे नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। तो थैंक यू स्टूडेंट।